हमने डिपार्टमेंटल में क्या देखा, डिपार्टमेंटल होता क्या है कि जब कोई बिजनेसमैन अपने स्टोर को बहुत बड़ा करता है तो ऐसे सिचुएशन में वो अपने स्टोर को सेगमेंट वाइज कर देता है और हर एक सेगमेंट को इंडिपेंडेंट छोड़ देता है। और ये इसलिए किया जाता है ताकि उसे लास्ट में एक्चुअल पता चल सके कि किस डिपार्टमेंट से उसको कितना प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, ताकि एक फैसला ले पाए लास्ट में कि भैया इस डिपार्टमेंट से अगर हमें लॉस ही हो रहा है तो हम क्यों रन करें, उस सिर्फ पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को बंद करें, ना कि पूरे बिजनेस को। इससे रिलेटेड कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो कि हमारे दोनों डिपार्टमेंट में होते हैं। डिपार्टमेंट का मतलब जैसे कि एक मान लेते हैं कपड़े का गर्ल्स का और एक हमने बॉयज का माना था, दो अलग-अलग स्टोर थे। तो कुछ खर्चे जो कि आपके अलग-अलग हैं वो तो अलग-अलग रहेंगे, लेकिन कुछ खर्चे जिसका पता ही नहीं चलेगा तो वो बट जाएगा। किस रेशियो में बांटा जाएगा जो आपको बेस्ट सूटेबल लगता है और सूटेबल बेस्ट कौन-कौन सी चीजों पे क्या हो सकता है उसके बारे में आपको बताया है। जैसे कि selling expense, travelling salesman, advertisements, after sale service, packing expense, godown rent, ये जितने भी खर्चे हैं इन सभी को सेल्स रेशियो में बांट दो। कैरेज, परचेज, डिस्काउंट रिसीव, इन सभी को परचेज रेशियो में बांट दो। रेंट रेट्स वगैरह जितने भी हैं इन सभी को बांट दो फ्लोर एरिया वाइज में। लाइटिंग को बांट दो फ्लोर एरिया वाइज में। इसके बाद आपका डेप्रीशिएशन वगैरह बा-, बांट दो वैल्यू ऑफ एसेट्स में, इंश्योरेंस प्रीमियम एवरेज स्टॉक में। तो ये सारे के सारे ये प्रपोर्शनेट आपकी किताब में भी गिवन है, बिल्कुल मैं किताब में से ही करा रहा हूँ। इसके बाद कुछ ऐसे खर्चे हैं जिसको बांटना पॉसिबल नहीं होता, जैसे finance cost, loss by fire, ये सारे ऐसे खर्चे हैं जिसको बांटना पॉसिबल नहीं है। हमने एक क्वेश्चन देखा और इसके अंदर ये देखा था कि डिपार्टमेंटल किस तरीके से बनाया जाएगा। हमने ये कॉमन पी एंड एल करके देख लिया था लास्ट क्लास में। आगे हम देखेंगे मेन चीज जिसके अंदर है स्टॉक रिजर्व। स्टॉक रिजर्व कह लो, और इसको हम दूसरे नाम से भी जानते हैं अनरियलाइज्ड प्रॉफिट के नाम से। इसके अंदर हम बोलेंगे unrealised profit. Profit. Sir unrealised profit क्या होता है, एक कॉन्सेप्ट से समझते हैं हम। जनरली जैसे मान लो हमारे पास दो डिपार्टमेंट हैं, एक मान लेते हैं ये डिपार्टमेंट ए है और ये डिपार्टमेंट बी है, ठीक है। इसको हमने मान लिया department ए और इसको मान लिया डिपार्टमेंट बी। तो कई बार ऐसा होता है कि अगर बी डिपार्टमेंट को कोई सामान चाहिए होता है तो वो कई बार डिपार्टमेंट ए से मंगवा लेता है। तो डिपार्टमेंट ए ने इसको सामान भेज दिया। डिपार्टमेंट ए जब भी इसको सामान भेजेगा हमेशा सेलिंग प्राइस पे भेजेगा। मतलब सर डिपार्टमेंट ए सामान जो है वो हजार रुपए का खरीदता है और उस पे दो सौ रुपये प्रॉफिट ऐड करके कस्टमर को बारह सौ का बेच देता है, यानी ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट ऐड करता है किसके ऊपर सर, कॉस्ट के ऊपर। या हम सिंपल मान लेते हैं बारह सौ पचास, ठीक है ना, जो हमें परसेंटेज आसान हो जाए। वो दो मतलब दो सौ पचास रुपये ऐड करता है, दो सौ पचास तो हो गया बारह सौ पचास, यानी यहाँ पे कितने परसेंट हो गए, पच्चीस। तो you know very well यहाँ पे कितना होगा, बीस, क्योंकि ये क्या हो गया हमारा एक सेलिंग प्राइस हो गया। ये क्या हो गया हमारा सेलिंग प्राइस हो गया, ठीक है। ये हो गया सेलिंग प्राइस। नाउ अब आप ध्यान दीजिएगा, अब इसने क्या करा, बी डिपार्टमेंट को कुछ सामान भेज दिया। अब बी डिपार्टमेंट को सामान भेजा इसने, और सपोज करते हैं बी डिपार्टमेंट को जो सामान भेजा इसने वो भेजा, सपोज करते हैं फिफ्टी परसेंट स्टॉक उसने भेज दिया, जो कि बनता है हमारा बासठ छह सौ पच्चीस का। अब इसने ना, इसने छह सौ पच्चीस रुपए का सामान भेजा अपना, तो जब भी भेजेगा ये अपना सामान तो ये ऑलवेज क्या होगा इसका सेलिंग प्राइस। तो पहले तो ये समझो एक डिपार्टमेंट अपने दूसरे डिपार्टमेंट को सामान भेज सकता है, तो जो पहला डिपार्टमेंट सामान भेजेगा ऑलवेज मैक्सिमम चांस है कि किस पे भेजेगा। अब कंसर्न ये आता है कि जो डिपार्टमेंट हमारा ये है, यानी इसके पास कितने का सामान पहुँच चुका है, छह सौ पच्चीस। अब या तो इसने सामान बेच दिया होगा या सामान ये नहीं बेच पाया होगा, क्योंकि एक कस्टमर आया, मान लेते हैं ये आ, मेरा मान लेते हैं ये मैन वेयर है और ये वुमेन का है, ठीक है ना। तो एक यहाँ पे वुमेन स्टोर पे आया, उसने बोला मुझे एक मैन का शर्ट भी चाहिए, उसने बोला ठीक है मैं मंगवाता हूँ, यहाँ से मंगवाया छह सौ पच्चीस रुपए का और दिखाया। अब अल्टीमेटली दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो ये वाला सोल्ड हो गया होगा या फिर ये वाला अनसोल्ड रहा होगा, दोनों चीजें। अगर सोल्ड हो गया होगा तो कोई बात नहीं, बिक गया, बात खत्म। लेकिन अगर अनसोल्ड रहा होगा तो इसके क्लोजिंग स्टॉक में होगा, क्योंकि जब नहीं बिका तो अपने स्टॉक में इसने काउंट कर लिया इसके। और क्लोजिंग स्टॉक में ऐसा रहा होगा कि हमने अपना ही प्रॉफिट ऐड करके रखा होगा। तो हमें जो क्लोजिंग स्टॉक में अगर 625 रुपए है तो सब कुछ तो सेम करेंगे, लेकिन जब हम एक फाइनल प्रॉफिट एंड बनाते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस, तो इसके ऊपर जो भी प्रॉफिट रहा होगा, यानी ट्रेडिंग अकाउंट बनाया होगा, ट्रेडिंग के क्लोजिंग स्टॉक में रहा होगा 625, इसके ऊपर जो भी प्रॉफिट है वो जर्नल पी एंड एल के टू साइड में अनरियलाइज प्रॉफिट के नाम से दिखा देंगे, उसका प्रॉफिट का हिस्सा। तो भैया 625 रुपए क्या है हमारा सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस के ऊपर कितना प्रॉफिट जोड़ा हुआ है, अगर कॉस्ट पे 25 है 20, तो 20 के हिसाब से अगर हम ध्यान से देखें तो 125 रुपए इधर आ जाएगा। इसको क्या बोलते हैं हम, स्टॉक रिजर्व या अनरियलाइज प्रॉफिट। अगर ये स्टॉक बिक गया तो चिंता ही नहीं, हमारे पास है ही नहीं स्टॉक जो कि हम बैलेंस करें, नहीं बिका तब करना है। और ये दोनों चीजें हो सकता है कि ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक के साथ साथ कई बार पॉसिबल है कि ओपनिंग स्टॉक अगले साल बनेगा तो उस पर भी होगा वो। और जो परसेंटेज आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, ये परसेंटेज आपको क्वेश्चन में हमेशा गिवन भी हो सकता है और कई बार आपको निकालना भी पड़ सकता है, ध्यान रखना। यानी अनरियलाइज्ड स्टॉक के अंदर क्या सीखने वाले हैं सर, हम सीखने वाले हैं पहले क्लोजिंग स्टॉक पे अगर प्रॉफिट हिस्सा जुड़ा हुआ तो, तो कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, ओपनिंग क्लोजिंग का भी एक देख लेंगे तो फिर कैसे ट्रीटमेंट करेंगे, और जब हमें जीपी रेशियो नहीं दे रखा होगा तो कैसे ट्रीटमेंट करेंगे। ये सारे तीनों टाइप के हम क्वेश्चंस देख लेंगे, जिससे कि हमारा ये वाला कॉन्सेप्ट एकदम से क्या होगा, क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं सिंपल तरीके से। ये क्वेश्चन आपके बुक में प्रैक्टिकल क्वेश्चन होगा, आपके बुक में कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल क्वेश्चन होगा ये। ठीक है, चलो सर क्वेश्चन के लिए सबसे पहले हमें, और बैलेंस शीट बनाना बहुत रेयर केस है कि बैलेंस शीट बनाना आएगा, क्योंकि मैक्स टू मैक्स पता है क्या बनाना आएगा यहाँ पे, मैक्स टू मैक्स यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस बनाना आएगा। दो डिपार्टमेंट है, टोटल का कॉलम नहीं बनाते इसमें, सिंपल बना लेते हैं।
एक डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, ए और बी है ना, ठीक है। सेम इधर कर लेते हैं, ए डिपार्टमेंट, दो डिपार्टमेंट, ठीक है। जनरल पी एंड एल हम इधर बना लेंगे क्योंकि थोड़ा सा मिक्स्ड हो जाता है, वैसे यहीं बना लेंगे नीचे, चलो कोई बात नहीं। ये बन गया हमारा, ठीक है। Department A, department B, department A और डिपार्टमेंट बी पर्टिकुलर, और यहां लिखोगे trading and profit and loss account, और departmental trading profit and loss account लिख दोगे, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखोगे तो सबसे पहले दे रखा है ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक सबसे पहले यहां लिख लेंगे टू ओपनिंग स्टॉक, ठीक है। टू ओपनिंग स्टॉक कितने रुपए का है साहब ओपनिंग स्टॉक? चालीस हजार, और बी का नहीं है। फिर परचेज फ्रॉम आउटसाइड, तो यहीं आ जाएगा। परचेज कितने गिवन है? दो लाख, दो लाख ही है ना, दो लाख और बीस हजार। चलो ये भी हो गया, ये भी हो गया। इसके बाद गिवन है हमें वेजेस, तो वेजेस भी ट्रेडिंग का हिस्सा है। टू वेजेस दस हजार और एक हजार, ठीक है। उसके बाद कहता है goods transfer from department A, यानी डिपार्टमेंट ए ने ट्रांसफर किया तो जो ट्रांसफर करता है वो सेल मान करता है और जो ले रहा होता है वो परचेज है। तो गुड्स ट्रांसफर नीचे लिख लेते हैं, to goods transfer from A, तो ये बी के लिए परचेज माना जाएगा पचास हजार और ए के लिए बाय गुड्स ट्रांसफर, ए के लिए सेल माना जाएगा पचास हजार। ये बातें तो समझ में आ रही है आपको, ठीक है। इसके बाद आते हैं सेल्स आउटसाइडर, तो नॉर्मल बाहर वालों को जो सेल्स किया है हमने दो लाख और सेवेंटी वन थाउजेंड, ठीक है। कहता है B's entire represent goods from department A which is transfer them 25% above cost। जो B represent goods from department A, यानी B के पास जो भी है डिपार्टमेंट A से सामान आया है वो 25% अबव कॉस्ट पे है। कॉस्ट पे कितने परसेंट है? Department A which transfer, department A हमेशा कॉस्ट पे 25% प्रॉफिट कमा के बेचता है, तो सेल्स पे कितना हो जाएगा? 20%। ये सभी को पता है क्योंकि जिसने ब्रांच किया है उसको ये चीजें समझ में आ जाएगी, लिखा हुआ है, ठीक है। आगे कहता है administrative and selling expense amount 15,000 which are to be allocated between department A and B four is to one. तो सर ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव और सेलिंग एक्सपेंस है ये तो पी एंड एल का पार्ट हो गया, ठीक है। तो हम पी एंड एल नीचे लिख लेते हैं, to admin expense, admin expense. अब यहाँ पे कितने हैं? 12,000 और 3,000, काउंट कर लिया, 12,000 और 3,000, ठीक है। अब सिर्फ और सिर्फ रह गया स्टॉक का पंगा, है ना। पहले हम नॉर्मली जैसे सीखा है ट्रेडिंग अकाउंट वैसे कर लेते हैं। दो लाख पचास हजार, दो लाख पचास हजार और टू ग्रॉस प्रॉफिट। बताइए क्या आ गया? मेरा कैलकुलेटर मेरे बैग में होगा। ये बन रहा है हमारा दो लाख पचास हजार माइनस में चालीस हजार माइनस दो लाख माइनस दस हजार, ये तो जीरो आ गया। कौन सा स्टॉक? अच्छा, एंड क्लोजिंग स्टॉक कहाँ लिखा है क्लोजिंग स्टॉक? अच्छा ये वाला पार्ट रह गया हमारा, अभी क्लोजिंग स्टॉक तो लिखा ही नहीं। बाय क्लोजिंग स्टॉक, अब क्लोजिंग स्टॉक कितने हैं? तीस हजार और दस हजार, ठीक है। चलो तो दो लाख, दो लाख अस्सी हजार, और इधर भी आ जाएगा दो अस्सी, और इधर आ जाएगा तीस हजार, और इस साइड आ जाएगा बाय ग्रॉस प्रॉफिट तीस हजार। इसका टोटल आ गया एटी वन, इधर भी एटी वन, दो दस दस, दस हजार नहीं, हाँ दस हजार, और इधर आ गया, ठीक है, हाँ दस हजार, ठीक है। अब ये आ जाएगा यहाँ पे नेट प्रॉफिट, जैसे हम जनरली करते आए हैं, तीस हजार, तीस हजार, दस हजार, ठीक है, तीस हजार, दस हजार, तीस हजार, दस हजार, टू नेट प्रॉफिट कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा ये, जर्नल पी एंड एल में। कितने आ गए, अठारह हजार, सात हजार। अब नीचे हम जर्नल पी एंड एल बना लेते हैं, नीचे बनाए साइड में बना ले, साइड में बना ले, साइड में वर्किंग नोट कर लेंगे, चलो रुको बनाते हैं, क्योंकि इसमें एक ही एंट्री देख लेते हैं अभी, या साइड में ही बना लेते हैं, दिखेगा सही यहाँ से। ये आ गया हमारा कौन सा अकाउंट हो गया, trading and profit and loss, journal profit and loss, ठीक है। जो नेट प्रॉफिट है इधर आ जाएगा बाय नेट प्रॉफिट, अब किससे, ए से और बी से। ए का प्रॉफिट कितना है, बारह हजार या अठारह, अठारह हजार, और बी का प्रॉफिट, टोटल प्रॉफिट देखा जाए पच्चीस हजार। यहाँ तक आपको बिल्कुल अभी तक मैंने कुछ भी नहीं सीखा है इसमें, जैसे पहले करते आए थे वही कर रहे हैं, अभी तक कुछ भी नहीं सीखा है। चलिए अब हमारा स-, जो काम इसमें एक्स्ट्रा करने के लिए क्वेश्चन उठाया है, कहता है बी एंटायर रिप्रेजेंट, बी का जो entire represent goods from department A which transfer from, यानी जो बी का जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक है। अब यहाँ पे देखो हमेशा जब भी रिजर्व निकलेगा, एक तो निकलेगा ओपनिंग पे और एक निकलेगा क्लोजिंग पे, दो पे निकलता है हमेशा, दो पे। अब क्योंकि बी का ओपनिंग है नहीं तो ओपनिंग पे निकलेगा नहीं, और बी कहता है entire represent goods from department A which transfer 25% above cost, जो कि अबव कॉस्ट पे है, और क्लोजिंग स्टॉक हमारा दे रखा है। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमारा एक लाइन और कोई मिसिंग तो नहीं है, सेलिंग एक्सपेंस हो गया गुड्स डिपार्टमेंट ए, कितने का गुड्स है हमारा दस हजार और भेजा कितने का था पचास हजार, ठीक है। कहता है कि जो बी का जो ये क्लोजिंग स्टॉक शो हो रहा है ना, इस लाइन का मतलब है बी एंटायर रिप्रेजेंट गुड्स, जो बी का रिप्रेजेंट गुड्स है फ्रॉम डिपार्टमेंट ए, जो कि डिपार्टमेंट ए से आया है, विच ट्रांसफर पच्चीस percent above cost its cost, यानी जो भी इसका क्लोजिंग स्टॉक है, जितने भी इसके पास स्टॉक है, जितने भी गुड्स बचे हुए हैं, उन सभी पे पच्चीस परसेंट जुड़ा हुआ है। किस पे? कॉस्ट पे। तो भाई यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो सिर्फ और सिर्फ इसका क्लोजिंग या ओपनिंग तो है नहीं, तो अभी क्लोजिंग का है, तो अगर हम अनरियलाइज प्रॉफिट निकालें, अनरियलाइज प्रॉफिट निकालें तो अनरियलाइज प्रॉफिट बताइए कहाँ से आएगा। तो दस हजार रुपए इसका क्लोजिंग स्टॉक है जो मैंने स्टार यहाँ पे लगाया है, ठीक है। इस दस हजार रुपए पे वैसे कह रहा है ये पच्चीस परसेंट, लेकिन अगर सेल पे पच-, कॉस्ट पे पच्चीस हो तो सेल पे कितना होता है बीस। ये कहाँ सीखा है? ब्रांच वाले चैप्टर में। तो बीस परसेंट, बीस बटे में सौ यानी दो हजार, दो हजार रुपए अनरियलाइज प्रॉफिट है जो कि यहाँ पे बाय में है, तो जनरल पी एंड एल में आ जाएगा टू में, अनरियलाइज प्रॉफिट दैट इज दो हजार, और अब फाइनल नेट प्रॉफिट निकलेगा टू नेट प्रॉफिट जो कि आएगा तेईस हजार, ठीक है ना। इसको आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो, जैसे कि हम सिंपल करते हैं कि भैया sales is equal to cost plus GP. तो सर सेल्स हमें दे ही रखा है दस हजार क्योंकि सेलिंग प्राइस होगा, कॉस्ट नहीं पता, और जीपी कितना है पच्चीस परसेंट किस पे, कॉस्ट पे, तो एक्स बाय फोर। अब एक्स की वैल्यू जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आठ हजार, ठीक है। आठ हजार कॉस्ट है, तो सिर्फ प्रॉफिट वाले हिस्से को ही बोलते हैं अनरियलाइज प्रॉफिट, ठीक है। तो ये था, इसके अंदर हमने देखा कि क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर अगर कोई प्रॉफिट जुड़ा हो तो कैसे करेंगे। अब एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं जिसमें ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों पे जुड़ा हो, तो स-, सिंपल से आपको समझ में आ रहा होगा भैया ओपनिंग में जुड़ा होगा तो उस पर भी ऐसे करेंगे। एक और क्वेश्चन देख लेंगे जिसमें ये इसको दे रहा होगा और ये इसको दे रहा होगा, ठीक है ना। तो स्टॉक रिजर्व इससे ऊपर कुछ भी नहीं रहता। यहां तक क्लियर है सभी स्टूडेंट को बता दीजिए फटाफट, तो आगे बढ़े। किस किस नेम से अकाउंट बनाया है, शायद ऊपर का विजुअल नहीं हो रहा, ये देख लीजिए आप। चलिए यहां तक क्लियर है बता दीजिए, फिर आगे बढ़ जाए दूसरे क्वेश्चन पे। ये आपके बुक का शायद प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, कौन सा है देख लो एक बार, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में मिलेगा ये शायद से।
हाँ नहीं है, चलो कोई नहीं। और इतने छोटे छोटे ही क्वेश्चन आएँगे और ये दस नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आना है लेकिन उसमें से दस नंबर का ये होगा, ऐसा क्वेश्चन रहेगा आपका।